हेलो फ्रेंड्स, हमारे YouTube channel study and motivation में आप सबका स्वागत है। आप स्क्रीन पे जो चित्र देख पा रहे हैं उसको देखकर ही समझ गए कि हम एफ एल एन मेला रिपोर्ट कार्ड की बात कर रहे हैं। फ्रेंड्स, आप देख सकते हो स्क्रीन पे एफ एल एन मेला रिपोर्ट कार्ड का यह फ्रंट पेज है जो समग्र शिक्षा मध्य प्रदेश राज्य शिक्षा केंद्र भोपाल द्वारा फ्रेंड्स जारी किया गया। आप देख सकते हो इसमें स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है और यह द्वितीय चरण जो दूसरा चरण होना है वो राज्य शिक्षा केंद्र द्वारा एफ एल एन मेला बहुत अच्छा पूर्व में आयोजित हुआ है। फ्रेंड्स, इस प्रकार से पत्र जारी हुआ है और हमारे YouTube channel study and motivation पर फ्रेंड्स इस प्रकार के समस्त जानकारी वीडियो के रूप में अपलोड है फ्रेंड्स। और स्टडी मोटिवेशन गवर्नमेंट जॉब संबंधी साथ ही एफ एल एन संबंधी समस्त जानकारी तुरंत प्राप्त करने के लिए फ्रेंड्स आप हमारे YouTube channel study and motivation को तुरंत सब्सक्राइब करें और वीडियो दोस्तों के साथ शेयर करें। तो आप देख सकते हैं चरण दो का एफ एल एन मेला का रिपोर्ट कार्ड है जिसमें सामान्य जानकारी आप देख सकते हो, बच्चे का नाम, माता का नाम, स्कूल का नाम, कक्षा एवं तारीख। तारीख यहाँ पे फ्रेंड्स 9 फरवरी 2024 जैसा कि राज्य शिक्षा केंद्र द्वारा निर्देशित किया गया है उस अनुसार यहाँ पे 9 फरवरी 2024 अंकित हो जाएगी। और सबसे महत्वपूर्ण बात है फ्रेंड्स, जो इस कार्ड को भरने से पूर्व हम सबको देखना और जानना अत्यंत आवश्यक है। तो फ्रेंड्स आप सभी नीचे देखेंगे तो यहाँ पे दिया हुआ है रिपोर्ट कार्ड भरने के निर्देश, यानी फ्रेंड्स बहुत ही महत्वपूर्ण है। यदि रिपोर्ट कार्ड भरना है तो उससे पहले हमको इसमें दिए गए निर्देशों को जानना होगा। तो आप देख सकते हो स्क्रीन को बड़ा करके हम देख सकते हैं जिसमें स्पष्ट रूप से दिया गया है। पहला जो पॉइंट है आप देखेंगे उसमें दिया गया है सभी गतिविधि बच्चों के साथ करें, यानी ये कार्ड में दी गई है समस्त गतिविधि वो हमको बच्चों के साथ में करना है और बच्चा किस प्रकार से कर रहा है उसको कार्ड में अंकित करना है। पॉइंट नंबर दो देखेंगे तो बच्चा जो गतिविधि कर पाए उस डिब्बे पर राइट का निशान लगाना है, यानी बच्चा जिस हद तक वह गतिविधि कर पाता है उस डिब्बे में राइट का निशान लगाना है। एक गतिविधि तीन चरणों में हो रही है फ्रेंड्स, और जहां तक वो गतिविधि कर पाता है उस डिब्बे में राइट का निशान लगा देना। तीसरा पॉइंट है इसमें गतिविधि ना कर पाने पर कोशिश जारी वाले कॉलम में राइट का निशान लगाना है। इस प्रकार से फ्रेंड्स यदि बच्चा यदि वो गतिविधि है उसको नहीं कर पाता है, तीन चरण हैं और तीनों चरणों में नहीं कर पाता है तो कोशिश जारी वाले कॉलम में राइट का निशान लगाना है। तो इसी क्रम में फ्रेंड्स हम कार्ड का जो सेकंड पेज है वो देख लेते हैं। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं यह कार्ड का सेकंड पेज है, अंदर वाला पेज है। तो यह शारीरिक विकास का सबसे पहले दिया गया है फ्रेंड्स। और इसमें कौन-कौन सी गतिविधि होना है तो आप देख सकते हैं। पहली गतिविधि है संतुलन बनाकर चलना, तो एक सीधी रेखा रहेगी, फिर घुमावदार रेखा रहेगी और फिर सीधी रेखा पर किताब या कुछ वस्तु सिर पे रख के चलना है। यह चूने की सहायता से या वाइट सीमेंट की सहायता से हम सीधी एवं घुमावदार रेखा बना सकते हैं और उस पर बच्चे को चलाने का प्रयास करना है। यदि बच्चा सीधी रेखा पे चल जाए तो पहले कॉलम में राइट का निशान लगा देंगे, घुमावदार पे चल जाए दूसरे में, और यदि वस्तु भी सिर पे रख के वो चल जाता है तो तीसरे कॉलम में राइट का निशान लगा देंगे। और यदि बच्चा तीनों काम नहीं कर पाता है तो जो काम कर पाता है इन तीनों में से उस कॉलम पे हम राइट का निशान लगा देंगे। और फ्रेंड्स, यदि बच्चा ये तीनों कॉलम में से कोई सा भी कार्य नहीं कर पाता है तो आप देखेंगे फ्रंट में पहले नंबर पे दिया है, कोशिश जारी वाले कॉलम में राइट का निशान लगा देंगे। इसी प्रकार से जो कूदना वाली जो दूसरी गतिविधि होगी शारीरिक विकास की, उसमें बच्चे को मैदान में खड़े होके एक जगह कुदाना है, फिर गोला बनाना है, उसके अंदर कुदाना है, गोले से अंदर बाहर कुदाना है और उसके बाद में रस्सी कूद करवाना है। इस प्रकार से बच्चा या बच्ची यह गतिविधि जिस हद तक कर पाता है उसमें राइट का निशान लगाना है। यदि बच्चे मैदान में कूद पाते राइट का निशान, गोले के अंदर बाहर कूद पाते राइट का निशान, और रस्सी नहीं कूद पा रहे तो केवल दो कॉलम में हमको राइट का निशान लगाना है। और इसमें कोशिश जारी वाले कॉलम में भी यहाँ पे हमको कुछ भी नहीं करना फ्रेंड्स, और इस प्रकार से केवल दो ही कॉलम में राइट का निशान लगाना है। इस प्रकार से फ्रेंड्स आप समझ गए होंगे कि यदि गतिविधि जिस हद तक कर पाता है उन, यदि एक कॉलम में कर पाता है तो एक में राइट का निशान, दो में कर पाता है दो में, और तीन में कर पाता है तो तीनों में राइट का निशान लगाए, या फिर तीनों कॉलम में नहीं कर पाता है बच्चा तो कोशिश जारी वाले कॉलम में हमें राइट का निशान लगाना है फ्रेंड्स। इस प्रकार से हमको इस कार्ड को पूर्ण करना है। इसी क्रम में फ्रेंड्स शारीरिक विकास का जो तीसरी क्षमता है वो है पेपर फोल्डिंग करना, यानी पेपर को मोड़ना। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो पेपर फोल्डिंग करने के कई तरीके आप देख सकते हो। ये इस प्रकार से पहले में चित्र दिया गया है, दूसरे में भी दिया गया है। नाव भी इस प्रकार से फ्रेंड्स आप सामान्य से गतिविधि करवा सकते हैं। पहले नंबर पे आप जैसे कागज़ के सांप बनाते हैं वो बना सकते हैं। दूसरे नंबर पे पेपर को तीन चार साइड से फोल्ड कर सकते हैं, लिफाफे टाइप फोल्ड कर सकते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हो नाव बना सकते हैं, फुटबॉल बनाया जाता है वो बना सकते हैं। इस प्रकार से कागज़ से बनी हुई गतिविधि कर सकते हैं और बच्चा जिस हद तक कर पाता है उस कॉलम में हम राइट का निशान लगा देंगे। यदि तीनों हद तक कर पाता है, तीनों गतिविधि कर पाता है तो तीनों में राइट का निशान, यदि तीनों नहीं कर पाता है तो फ्रेंड्स कोशिश जारी वाले कॉलम में राइट का निशान लगा देंगे। और यदि वो दो कॉलम तक कर पाता है तो केवल दो में राइट का निशान लगा देंगे, बाकी ऐसा ही छोड़ दिया जाए। इस प्रकार से फ्रेंड्स आप समझ गए होंगे कि शारीरिक विकास का जो कार्ड है वो किस प्रकार से करना है। अब बौद्धिक विकास की हम बात करें तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं तो इसमें जो क्षमता में दी गए पहले नंबर पे मिलान, मिलान किस प्रकार से करना है तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ टमाटर सब्जियाँ इस प्रकार से दी गई है और इनको इस प्रकार से दो कॉलम में जमा देना है। जिस प्रकार से सही जोड़ी मिलाई जाती है इस प्रकार से तिरछे क्रम में जमा देना है। तो बच्चे जिस प्रकार से एरो लगाए इस प्रकार से एक दूसरे से मिलान करेंगे।
कौन बच्चा कर पाता है, कौन नहीं पर कर पाता है। जो कर पाता है तो राइट का निशान लगा देंगे फ्रेंड्स, और नहीं कर पाता है तो ये जो कॉलम है इसको खाली छोड़ दिया जाएगा। इसी क्रम में जो दूसरे नंबर पे देखेंगे तो यहाँ पे कुछ वस्तुएँ ले ली जाएगी। बच्चों के पास खिलौने रहते हैं। सामान्य रूप से आप बच्चों के सहयोग से, अभिभावक या पेरेंट्स के सहयोग से सब्जियाँ मंगवा सकते हैं और बच्चों के खिलौने विलौने आप सामान्य रूप से इकट्ठे कर सकते हो और ये दूसरे नंबर की गतिविधि करवा सकते हो। इसी प्रकार तीसरे नंबर पर गतिविधि है, वो उसमें थोड़ी कुछ बड़ी वस्तुएँ हैं, जैसे जूते दिया हुआ है, उसमें अभी मकर संक्रांति का समय चल रहा तो ये उचका जो पतंग उड़ाने का धागे का ये भी आसानी से मिल जाएगा, पतंग मिल जाएगा। इस प्रकार से फ्रेंड्स इसके अंदर पतंग से उचके यानी धागे को मिलाना है, इस प्रकार से इसमें जूते से मोजे को मिलाना है यानी ताले से चाबी को मिलाना है, इस प्रकार से यह गतिविधि करवाना है और ये चीज़ें आसानी से हो सकती है। विद्यालय में ताले भी रहते हैं, चाबी भी रहती है, दोनों को हम खोल करके इस प्रकार से सारणी बना दें और ये गतिविधि संपन्न करवा सकते हैं। बच्चा जिस हद तक कार्य पूर्ण कर लेता है, यदि तीनों हद तक कर लेता है तो तीनों कॉलम में राइट का निशान लगा देंगे और यदि दो तक कर पाता है दो में राइट का निशान लगा देंगे और तीनों में नहीं कर पाता है तो फ्रेंड्स आप सभी जानते हैं कि कोशिश जारी वाले कॉलम में राइट का निशान लगा दिया जाएगा। इसी क्रम में रंग पहचान की हम बात करें तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं पहले दो रंगों में से पहचान करवाना है, फिर चार रंगों में से, फिर छह रंगों में से, इस प्रकार से आप रंग की पहचान करवाना चाहते हैं तो या तो किसी पेपर पर इस प्रकार से सभी रंगों को चित्रित कर दे अलग-अलग जगह ताकि बच्चा पहचान कर सके, या स्केच पेन ले ले बारह कलरों के और स्केच पेन दिखाकर भी आप बच्चों से यह जानकारी ले सकते हैं और बच्चा जहां तक कलर का पहचान कर सके, दो रंगों को पहचान ले तो पहले पे, चार को पहचान ले दूसरे, और चार से अधिक यानी छः से छः या छः से अधिक प्राप्त कर ले तो तीसरे पे निशान लगा सकते हो। फ्रेंड्स आप देख सकते हो। अन्यथा आप सभी जानते हैं कि तीनों कॉलम में यदि बच्चा किसी प्रकार की गतिविधि पूर्ण नहीं कर पाता है तो कोशिश जारी वाले कॉलम में राइट का निशान लगाना है। इसी क्रम में अगला कॉलम है वो वर्गीकरण का है फ्रेंड्स। इसमें भी आप सब्जियां ले सकते हो और किस प्रकार की सब्जी आप देख सकते हो, जैसे आलू है, टमाटर है, प्याज है, इस प्रकार की चीज़ें ले सकते हैं। साथ में आप चने ले सकते हैं, मटर के दाने ले सकते हो। इस प्रकार से कई सारी चावल सामग्री लेकर के इसका वर्गीकरण करना है यानी बांटना है। पहले दो सामग्री लेना है, दो वस्तुएं लेना है और उनका वर्गीकरण करना है यानी अलग-अलग छंटवाना है। यदि बच्चा यह कार्य कर पाता है तो पहले में राइट का निशान लगा देंगे। फिर तीन या चार सामग्री लेकर के आप देख सकते हो यहाँ पे तीन सामग्री दी गई है। तीन सामग्रियों में से तीनों का वर्गीकरण करवाना है यानी अलग-अलग छंटवाना है। यदि बच्चा संपन्न कर देता है, छांट लेता है व्यवस्थित रूप से, तो दूसरे में राइट का निशान लगा देंगे। और फिर आप देख सकते हो कुछ कार्ड है या पक्षियों के चित्र है, इस प्रकार से कोई सी भी सामग्री हो सकती है, ये उनको मिला दिया जाए और बच्चा इनको अलग अलग पहचान करके इनको अलग अलग रख सके, वर्गीकरण कर सके, बांट सके। तो तीसरे कॉलम में राइट का निशान लगा देंगे और यदि वो तीसरा नहीं कर पाता है तो दूसरे कॉलम तक हम राइट का निशान लगा रहने देंगे। इस प्रकार से करना है हमें। और यदि तीनों कॉलम में नहीं कर पाता है वो गतिविधि तो कोशिश जारी वाले कॉलम में राइट का निशान लगा देंगे। इसी क्रम में क्रम से लगाने की हम बात करें तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं बौद्धिक विकास की यह चौथा क्रम है जिसमें चम्मच ले सकते हैं या फिर कुछ लकड़ी ले सकते हैं जिनको आप देख सकते हो चित्र में दी गई उस अनुसार छोटी फिर उससे बड़ी फिर उससे बड़ी, इस प्रकार से जमाना है बच्चों को, उनसे यह कार्य करवाना। बच्चा कर पाता है तो राइट का निशान, नहीं कर पाता है तो कॉलम खाली छोड़ देना है। फिर ऐसे ही कुछ अधिक वस्तु ले ली जाए, पाँच वस्तु, पाँच, चार पाँच वस्तु ले ली जाए और इसको करवाना है। इस प्रकार से पाँच से अधिक वस्तु लेकर तीसरे कॉलम की गतिविधि संपन्न करवाना। वस्तुओं में आप प्याज, फिर उसके बाद में टमाटर या किसी भी प्रकार की सामग्री ले सकते हैं जो घटते क्रम या बढ़ते क्रम में हो, यानी आकार में छोटा फिर उससे बड़ा फिर उससे बड़ा, इस प्रकार से इनको क्रम में लगाना है। और जो गतिविधि जिस हद तक बच्चा कर पाता है उस कॉलम में राइट का निशान लगाना है। और आप सभी जानते हो फ्रेंड्स कि यदि तीनों कॉलम में वो कार्य नहीं कर पाता है तो कोशिश जारी वाले कॉलम में राइट का निशान लगाना। फ्रेंड्स इसी प्रकार के नोटिफिकेशन हम आपके लिए लाते रहते हैं, इसलिए फ्रेंड्स एफ एल एन संबंधी समस्त जानकारी प्राप्त करने के लिए, साथ ही स्टडी मोटिवेशन एवं गवर्नमेंट जॉब संबंधी समस्त जानकारी प्राप्त करने के लिए फ्रेंड्स आप हमारे YouTube channel study and motivation को तुरंत सब्सक्राइब करें और वीडियो दोस्तों के साथ शेयर करें फ्रेंड्स, और कमेंट बॉक्स में बताएँ कि हमारा वीडियो किस प्रकार का रहा फ्रेंड्स, ताकि हम और अच्छी तैयारी करके और अच्छा वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे। अब अगले चरण में भाषा विकास की हम बात करें तो फ्रेंड्स आप स्क्रीन पे देख सकते हो भाषा विकास में भाषा से संबंधित होता है। और यहाँ पे आप देखेंगे तो इसमें दिया गया है पहले नंबर की गतिविधि है चित्रवाचन और दूसरे में पढ़ना। चित्रवाचन से तात्पर्य चित्र को देखकर वाचन करना यानी उसको समझना। तो इसमें फ्रेंड्स आप देख सकते हो तीन चित्र दिए गए हैं। पहले नंबर पे कोई पांच चीज़ें पूछी जाएगी। पहला जो चित्र है आप देख सकते हो, इस पहले चित्र को आप देखेंगे ध्यान से देख सकते हो तो ये देख सकते हो चित्र लगभग तीनों सेम ही दिखाई दे रहे होंगे फ्रेंड्स। आप देख सकते हो पहले में कोई पांच चीज़ें पूछी जाएगी और यदि पांच चीज़ें बच्चा बता देता है तो पहले कॉलम में राइट का निशान लगा दिया। दूसरे में अपने मन से कोई पांच चीज़ें, दूसरे कॉलम में बच्चे को अपने मन से कोई पांच चीज़ें बताना है, यानी आपको ये चित्र देख करके इससे जुड़ी हुई कुछ अन्य पांच चीज़ें इसी प्रकार की का नाम बताना है। और इसी क्रम में आप देखेंगे तो जो लास्ट वाला है उसमें चित्र में क्या हो रहा है उस पर अपने बात रखना, अपने विचार रखना बताना है। और इस प्रकार से बच्चा जिस हद तक यह कार्य कर पाता है उस वाले कॉलम में राइट का निशान लगा देना है फ्रेंड्स, आप देख सकते हो। और यदि बच्चा चित्रवाचन नहीं कर पाता है तो कोशिश जारी वाले कॉलम में हमें राइट का निशान लगाना है, जिस प्रकार से हमने पहले कार्ड में किया फ्रेंड्स। तो हम कोशिश जारी वाले कॉलम में राइट का निशान लगा देंगे। इसी क्रम में पढ़ना की हम बात करें दूसरे नंबर की जो गतिविधि है भाषा विकास की, तो उसमें आप देख सकते हो पहले वर्ण पठन करना है, पांच कोई से भी वर्ण। फ्रेंड्स ये कार्ड में लिखे केवल यही पांच वर्ण आप पूछे ऐसा आवश्यक नहीं है, कोई अन्य पांच वर्ण भी पूछ सकते हो अन्य सामग्री की सहायता से पास में रख करके। और इस प्रकार से पहले कॉलम में राइट का निशान लगा देंगे। फिर पांच शब्द पढ़ना है, यदि बच्चा पढ़ पाता है आसानी से तो पांच ये जो दिए गए शब्द है इनको पढ़ ले या फिर कोई अन्य शब्द ले ले, उनको बच्चा पढ़ पाता है तो दूसरे कॉलम पे राइट का निशान। तीसरे नंबर पे आप देख सकते हो चार लाइन की एक कविता टाइप लिखी हुई है कि घर में खीर बनी वह बहुत मीठी थी, उसे सोनी ने खाया, खाने के बाद सो गए। इस प्रकार से चार लाइन दी गई है फ्रेंड्स। और यदि बच्चा इसको पढ़ पाता है तो आप इस वाले कॉलम पे भी राइट का निशान लगा देंगे। और यदि बच्चा खीर खाई वाले कॉलम को नहीं पढ़ पाता है तो फ्रेंड्स इसको छोड़ देंगे, पहले और दूसरे कॉलम में राइट का निशान लगा देंगे। और यदि शब्द भी नहीं पढ़ पाता है तो फ्रेंड्स केवल आप पहले वाले कॉलम में राइट का निशान रहने देंगे। और यदि बच्चा तीनों कॉलम के कार्य पूर्ण नहीं कर पाता है तो केवल कोशिश जारी वाले कॉलम में राइट का निशान लगा देंगे। इस प्रकार से भाषा विकास की गतिविधि पूर्ण हो जाएगी। अब गणित की पूर्व तैयारी के संबंध में हम चर्चा करते हैं तो इसमें भी चार चरण में जानकारी दी गई। पहले नंबर पे आकार की पहचान करना, दूसरे पे गिनना, तीसरे पे अंकों की पहचान करना और चौथे नंबर पे जमा घटा यानी जोड़ घटाव करना। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स जो पहला आकार की पहचान वाला है तो उसमें आप देख सकते हो वृत्त, त्रिभुज, वर्ग, इस प्रकार के तीन चित्र दिए गए। यदि बच्चा तीनों चित्रों की पहचान लेता है तो पहले वाले कॉलम में राइट का निशान। फिर चार चित्र दिए गए हैं, स्टार को और बढ़ा दिया गया है तो ये बता दे तो बच्चे के दूसरे कॉलम पे राइट का निशान लगाना है। और इस प्रकार पांच आकृतियों के नाम बता दे तो तीसरे वाले कॉलम में राइट का निशान लगाना है। इस प्रकार से फ्रेंड्स देख सकते हैं तीन आकृति बताने पर पहले पे, चार आकृति बताने पर दूसरे पे और पांच आकृति या पांच से अधिक बताने पे तीसरे कॉलम पे राइट का निशान लगाना है। और यदि नहीं बता पाता है तो कोशिश जारी वाले कॉलम में राइट का निशान लगाना है। इसी क्रम में दूसरा गिनने वाली गतिविधि है तो उसमें आप देख सकते हो कंकड़ दिख रहे हैं आपको, आप देख सकते हो इन कंकड़ों को गिनना है। पहले पांच कंकड़ है, कक्षा एक के बच्चे पांच कंकड़ आसानी से गिन पाए तो पहले में राइट का निशान लगा दे। कुछ बच्चे जो है नहीं गिन पाते हैं तो पहले कॉलम पे भी कोई निशान नहीं लगाना है। और यदि पहले कॉलम का नहीं कर पाए तो दूसरे और तीसरे कॉलम का भी नहीं कर पाएंगे तो उनके लिए कोशिश जारी वाले कॉलम में राइट का निशान लगाना है। और यदि बच्चा कर पाता है तो जिस हद तक कर पाता है उस हद तक बच्चे के कॉलम में राइट का निशान लगाना है। इसी क्रम में तीसरी गतिविधि है अंक पहचान करना है। कोई पांच अंक लिखे हुए फ्रेंड्स आप देख सकते हो इसमें इन पांच अंकों को पहचान करना है। यदि बच्चा पांच अंकों को बता पाता है, पढ़ पाता है, एक आप देख सकते हो एक से नौ तक के पांच अंक है, इनकी पहचान कर पाता है तो पहले में राइट का निशान लगाना है। इसी प्रकार से एक से नौ तक के पांच और अन्य अंक दिए गए हैं उनको पढ़ पाता है तो दूसरे कॉलम में राइट का निशान लगा देंगे।
और यदि 10 से लेके 20 तक के अंक को बता पाता है तो फ्रेंड्स आप तीसरे कॉलम में राइट का निशान लगा देंगे। आप ध्यान रहे फ्रेंड्स, पहले कॉलम में एक से पाँच तक के अंक, दूसरे कॉलम में दो से नौ तक के अंक है और तीसरे कॉलम में दस से लेके बीस तक के अंक लेना है। इस प्रकार से दिया गया है फ्रेंड्स उसमें। अब अगला जो चरण है वो जमा घटा है। जमा घटा की हम बात करें तो उसके अंदर पत्तियों को जोड़ के दिखाना, दो और दो पत्ती कितनी होती है, फिर तीन पत्तियों में से एक पत्ती कम कर दी जाए तो कितना होता है, और इस प्रकार से यदि बच्चा कर पाता है तो पहले कॉलम में राइट का निशान। इसी प्रकार से आप देख सकते हो पाँच में दो जोड़ना और पाँच में फिर छः में से दो घटाना, इस प्रकार से यदि बच्चा कर पाता है पाँच अंक छः अंक तक के घटाव, उनमें से घटाव या जोड़ कर पाना, तो दूसरे कॉलम में राइट का निशान लगाना है। और साथ ही यदि बच्चा एक अंक की संख्या के जोड़ घटाव कर पाता है तो तीसरे वाले कॉलम में राइट का निशान लगाना है। इस प्रकार बच्चा जिस कॉलम तक गतिविधि पूर्ण कर पाता है केवल उसी कॉलम तक ही हमें राइट का निशान लगाना है। यदि बच्चा एक कॉलम में कर पाता है एक में ही राइट का निशान लगाना है, बाकी कॉलम खाली छोड़ देना है। और यदि बच्चा दो कॉलम की गतिविधि कर पाता है, दो कॉलम तक पहुंच पाता है तो निशान दो कॉलम में रहेगा फ्रेंड्स। इस प्रकार से करना है। और यदि नहीं कर पाता है तो कोशिश जारी वाले कॉलम में राइट का निशान लगाना है। इस प्रकार से फ्रेंड्स यह आपके F L N report card द्वितीय चरण का तीसरा पृष्ठ कंप्लीट हो गया है। इस प्रकार से फ्रेंड्स जो F L N mela report card का यह अंतिम और चौथा पृष्ठ है जिसको आप देख सकते हैं, बच्चों के लिए बहुत ही अच्छा होने वाला फ्रेंड्स है, इसीलिए इस कार्ड के चौथे पृष्ठ को बच्चों का कोना नाम दिया गया है। आप देखेंगे तो शारीरिक विकास, शारीरिक विकास यानी बच्चों के अंगों का विकास होना है तो हाथों के द्वारा, बच्चों के द्वारा इनमें रंग भरना है ताकि बच्चों की उंगलियों की मांसपेशियां मजबूत हो तथा उनको लिखने के लिए अपनी उंगलियों में पकड़ विकसित हो। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो इसमें रंग भरना है। पहले वाले कॉलम में वृत्त का चित्र दिया है जिसमें बच्चे को रंग भरना है फ्रेंड्स, इसमें पूर्ण रूप से रंग भरना है। इस प्रकार से पहली गतिविधि कर पाने पर पहले कॉलम में राइट का निशान लगाना और इस प्रकार दूसरे नंबर पर फूल दिया गया है फ्रेंड्स, इसमें भी बच्चों के द्वारा रंग भरना है, समान रंग भरना है इस प्रकार से, और बीच में यहाँ पे अलग वाला रंग भरना है ताकि चित्र सुंदर दिखाई दे। यह गतिविधि और ये चीज़ें हमें बच्चों को पहले तैयारी करवानी होगी, तब जाके बच्चे बहुत अच्छे से प्रदर्शन कर पाएंगे। और दूसरे कॉलम में बच्चा गतिविधि पूर्ण कर लेता है, दूसरे कॉलम में राइट का निशान और आगे घर का चित्र दिया है जहाँ पे हम बच्चों को समझा सके किस प्रकार से चित्र भरना है, पहले पूर्व तैयारी हो जाए। उसके बाद में यदि बच्चा तीनों चरण में कर पाता है तीनों कॉलम में राइट का निशान लगा देंगे। यदि दो चरण में कर पाता है तो केवल दो में ही राइट का निशान लगाना है।
और यदि बच्चा इसमें तीनों हद तक नहीं कर पाता है तो कोशिश जारी का कॉलम फ्रेंड्स इसमें नहीं दिया गया है। क्यों नहीं दिया गया? इसका कारण यह है कि बच्चा कुछ न कुछ तो इसमें कर ही देगा, क्योंकि ये बच्चों का कोना है, बच्चों के मनोरंजन के हिसाब से दिया गया प्रश्न फ्रेंड्स, आसानी से बच्चा इसमें रंग भर सकता है, कुछ नहीं तो गोले में तो रंग भर ही सकता है। इसलिए यहाँ पे कोशिश जारी का कॉलम नहीं दिया गया। कम से कम किसी एक कॉलम में तो राइट का निशान होना अत्यंत आवश्यक है फ्रेंड्स, और आप सभी जानते हैं कि ये काम बच्चा आसानी से कर पाएगा। इस प्रकार से फ्रेंड्स जो दूसरा इसका कोने का कॉलम दिया गया है वो है भाषा विकास लिखना। इसमें आप देख सकते हो अक्षर, यहाँ पे अक्षर उदाहरण के तौर पे म और ब दिए गए। इस प्रकार से यहाँ पे बच्चे से दो अक्षर लिखवाना है, कोई से भी अनाराम के अक्षर, वर्णमाला के अक्षर हम बोल दें, यदि बच्चा लिख देता है तो राइट का निशान लगा देना है। इसी प्रकार से सरल शब्द बोलना है, दो सरल शब्द लिखना है, ये लिख पाते हैं दो सरल शब्द तो यहाँ पे राइट का निशान लगा देना है। और तीसरे कॉलम में आप देख सकते हो मेरा नाम, यानी बच्चे का जो नाम है वो बच्चा अपना नाम लिख दे, और यदि सरनेम लिख पाता है तो दूसरे लाइन में लिख दे। इस प्रकार से फ्रेंड्स इसके तीन कॉलम दिए, बच्चे जिस हद तक काम कर पाता है उस कॉलम में राइट का निशान लगा देना है, और तीनों हद तक, तीनों चरण तक काम पूर्ण कर पाता है, तीनों कॉलम में राइट का निशान लगा देना है। इसी प्रकार से फ्रेंड्स आप देखोगे तो इसमें इमोजी दिए हुए हैं। सामाजिक और भावात्मक विकास, यानी भावों को पहचानना, इमोजी के द्वारा भावों को पहचानना, तो बच्चे को ये बहुत ही देखने में अच्छा लगेगा और बच्चे तुरंत पहचान लेंगे। तो पहले में आप देखेंगे एक लड़की है जो हंस रही है, तो यदि बच्चा बता पाता है इसकी, इसका भाव पहचान लेता है, पहले में राइट का निशान। दूसरे बच्चे में आप देख सकते हो बच्चा अचंभित है, तो दूसरे वाले कॉलम में राइट का निशान। और तीसरे नंबर पे आप देख सकते हैं बच्ची को गुस्सा आ रहा है, दांत चबा रही है। और इस प्रकार से चौथे नंबर पे बच्चा रो रहा है। यदि बच्चा भाव को पहचान लेता है, जिस भाव को पहचान लेता है उस पर राइट का निशान, और सभी भाव को पहचान लेता है तो सभी पर राइट का निशान लगाना है। इस प्रकार से फ्रेंड्स ये हमारे एफ एल एन मेला रिपोर्ट कार्ड द्वितीय चरण की बात हो गई। और फ्रेंड्स इसमें हमने संपूर्ण जानकारी बताने का प्रयास किया है, और यदि कहीं पे किसी प्रकार से आपको समस्या हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और फ्रेंड्स आप वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करें और कमेंट करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। और अंतिम चरण में आप देखें तो आप देख सकते हैं यहाँ पे माता पिता के हस्ताक्षर या अंगूठे की निशानी। तो यहाँ पे फ्रेंड्स माता पिता अभिभावक के हस्ताक्षर होंगे, हस्ताक्षर नहीं कर पाते तो अंगूठे की निशानी लगेगी। और इस प्रकार से राइट साइड में नीचे ही नीचे मेला आयोजक के हस्ताक्षर, यानी इस मेले का जो आयोजन कर रहे हैं वो शिक्षक उन टीचर के हस्ताक्षर होंगे। इस प्रकार से फ्रेंड्स आप देख सकते हैं एफ एल एन मेला द्वितीय चरण का आयोजन होगा। और इस प्रकार से आपको फ्रेंड्स रिपोर्ट कार्ड भरना है और आपको किसी भी प्रकार से एफ एल एन संबंधी समस्त जानकारी प्राप्त करनी है फ्रेंड्स, तो आप हमारे YouTube channel study and motivation को तुरंत सब्सक्राइब करें ताकि आपको समस्त जानकारी आसानी से प्राप्त हो सके और वीडियो अधिक से अधिक दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you friends.